Hello everyone, welcome back to our YouTube channel wifi Google Gyan. जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता है कि हम DRDO Technician A जो कोपा ट्रेड के कैंडिडेट हैं उनके लिए हम लगातार क्लासेस अपने इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से हम करवा रहे हैं। और यहाँ पर दोस्तों यदि आपने प्रीवियस क्लासेस को नहीं देखा है तो आप लोग जो है इन क्लासेस को देख लेंगे और यहाँ पर जो ये हमने मैराथन क्लास कंप्लीट करवाया था कोपा ट्रेड के लिए, आप लोग इसे भी देख सकते हैं। बाकी दोस्तों आज के इस सेशन में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं कंप्यूटर के जो हार्डवेयर टॉपिक है, आपके डीआरडीओ एग्जाम में जो हार्डवेयर से क्वेश्चन बनेंगे वो दोस्तों यहाँ पर हमने कंप्लीट क्वेश्चंस हार्डवेयर से संबंधित कंप्लीट करवा लिया है और आज के इस सेशन में हम उसके क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पर हमने एक पूरा यहाँ पर टॉपिक जो है चूज कर लिया है कि डीआरडीओ में आपके कौन-कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आ सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों लास्ट में जो है हमने चौंतीस नंबर में आपके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी कवर किया है जो कि किसी न किसी कंप्यूटर एग्जाम में वो आए हुए हैं। बाकी दोस्तों ये आप देख सकते हैं पूरा ये हमने पूरा बुक रेडी कर लिया है जो कि आपके डीआरडीओ एग्जाम को देखते हुए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप लोग यदि इसे परचेज करना चाहते हैं तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से इस बुक को परचेज भी कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आज की इस क्लास में हम कवर करने वाले हैं जो यहाँ पर आपका चौदह नंबर टॉपिक है वो है कंप्यूटर हार्डवेयर। इस चैप्टर को आज के इस सेशन में हम कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों मैं बिना किसी देरी के इस सेशन को स्टार्ट करता हूं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्यूटर हार्डवेयर का ये चैप्टर यहाँ पर आपके सामने दिख रहा है और इसमें जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है वो है प्रोसेसर, रैम, हार्ड डिस्क और सीमोस चिप, ये सभी किसके अंदर रखे जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो बी वाला ऑप्शन है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, सीपीयू के अंतर्गत जो है प्रोसेसर, रैम, हार्ड डिस्क और जो सीमोस चिप वगैरह है वो यहाँ पर इनपुट या फिर वहाँ पर जो है असेंबल किए जाते हैं। तो यहाँ पर हमारा ये बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, सीपीयू। यहाँ पर मैं आपको एग्जांपल भी, अ, जो है दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं ये आपके सामने मदरबोर्ड है और इसी के अंतर्गत जो है हमारे जो रैम होते हैं, जो हार्ड डिस्क होता है और जो सीमोस बैटरी वगैरह होता है वो इसी जो है, अ, मदरबोर्ड में फिट किए जाते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से जो बी वाला ऑप्शन है सीपीयू, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है बीडीयू की फुल फॉर्म क्या है। तो यहाँ पर जो ए ऑप्शन है विजुअल डिस्प्ले यूनिट, ये दोस्तों यहाँ पर इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। और एक और फुल फॉर्म जो है दोस्तों पूछता है वो है टीएफटी का, वो भी एक प्रकार का जो है डिस्प्ले टाइप ही होता है। तो अगर जो हम उसकी फुल फॉर्म की बात करें तो उसका फुल फॉर्म हो जाएगा थिन फिल्म ट्रांजिस्टर। आप लोग ध्यान से जो है क्वेश्चंस को देखेंगे और जो क्वेश्चंस का आंसर आपको आ रहा है वो आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में करते जाएंगे।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है सीआरटी की फुल फॉर्म क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो यहाँ पर जो बी ऑप्शन है वो यहाँ पर सही हो जाएगा, कैथोड रे ट्यूब। यहाँ पर ये हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये भी इंपॉर्टेंट है, एलसीडी की फुल फॉर्म क्या है। तो यहाँ पर इसका फुल फॉर्म हो जाएगा सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है एलईडी की फुल फॉर्म क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका जो फुल फॉर्म हो जाएगा वो हो जाएगा लाइट इमिटिंग डायोड। सबसे डिस्प्ले में बात करें तो एलईडी ही सबसे इम्पोर्टेंट या फिर सबसे बेस्ट माना जाता है जो है आपके डिस्प्ले वगैरह में जो भी टाइप के होते हैं, एलईडी सबसे बेस्ट होता है उसमें। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है सामान्यतः सीआरटी मॉनिटर्स की स्क्रीन का क्या अनुपात होता है। तो आप लोग ध्यान रखेंगे जो सीआरटी मॉनिटर होता है उसके अगर जो स्क्रीन रेशियो की बात करें तो यहाँ पर वो फोर इंटू थ्री रेशियो का होता है। इसे आप लोग ज़रूर ध्यान से याद रखेंगे। यहाँ पर ये जो ऑप्शन हो जाएगा वो फोर इंटू थ्री रेशियो का हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो है वह कौन सा प्रिंटर होता है जो प्रिंट करते समय पेज को टच करता है। तो यहाँ पर जो डी वाला ऑप्शन है वो हो जाएगा इम्पैक्ट टाइप प्रिंटर। इस टाइप के जो प्रिंटर होते हैं वो प्रिंट करते समय पेज को टच करते हैं। तो यहाँ पर इसे आप लोग जो है यहाँ पर डी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है वह कौन सा प्रिंटर है जो प्रिंट करते समय पेज को टच नहीं करता है। हमने आपको ऊपर बताया कि जो पेज को टच करता है उसे इम्पैक्ट टाइप का प्रिंटर कहते हैं, और जो पेज को टच नहीं करता है वो जो होता है हमारा नॉन इम्पैक्ट टाइप का प्रिंटर होता है। तो इसे आप लोग ध्यान से याद रखेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है लेज़र प्रिंटर, इंकजेट प्रिंटर और थर्मल प्रिंटर किस प्रकार के प्रिंटर हैं। तो यहाँ पर ये जो सी ऑप्शन आप देख रहे हैं नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं। तो इसे आप लोग ध्यान से रखेंगे कि जो लेजर प्रिंटर होता है, इंकजेट प्रिंटर होता है और जो थर्मल प्रिंटर होता है वो सब नॉन इम्पैक्ट टाइप के प्रिंटर होते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है थर्मल प्रिंटर में इस्तेमाल किए जाने वाले कागज़ पर किस केमिकल की परत चढ़ी होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसे ध्यान देंगे। बिस्फेनॉल जो है केमिकल की परत चढ़ी होती है थर्मल प्रिंटर में जो कागज़ इस्तेमाल किए जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप लोग ध्यान से याद रखेंगे। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है एस एम पी एस की फुल फॉर्म क्या होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर जो हम एस एम पी एस की फुल फॉर्म की बात करें तो यहाँ पर हो जाएगा स्विच मोड पावर सप्लाई। यहाँ पर ये बी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है यहाँ पे बारह नंबर क्वेश्चन, सीपीयू के फ्रंट या रियर पैनल पर कंप्यूटर के अन्य डिवाइस को जोड़ने के लिए किसका इस्तेमाल होता है। ध्यान देंगे आप लोगों ने यदि प्रिंटर वगैरह कनेक्ट किया होगा पीछे या रियर की रियर की बात करें तो जो प्रिंट जो हमारे सीपीयू होता है उसके पीछे वाले जो पोर्शन होता है उसी में जो है हम अपने प्रिंटर वगैरह को कनेक्ट करते हैं। यदि वहाँ पर बात करें सीपीयू के फ्रंट या रियर पैनल पर कंप्यूटर के अन्य डिवाइस को जोड़ने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पर ये सी ऑप्शन सही हो जाएगा, पोर्ट का इस्तेमाल करते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि जो यूएसबी पोर्ट होता है उसी में जो है हम अपने मैक्सिमम डिवाइस को जो है कनेक्ट करते हैं, चाहे वो आ, मतलब माउस हो, कीबोर्ड हो, इस तरीके से हम अपने यूएसबी पोर्ट में कनेक्ट करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो है मॉडेम को कंप्यूटर से जोड़ने के लिए किस पोर्ट का इस्तेमाल होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर R S two thirty three two thirty two serial port का जो है यहाँ पे इस्तेमाल होता है। मॉडेम को कंप्यूटर से जोड़ने के लिए आर एस दो सौ बत्तीस सीरियल पोर्ट का यहाँ पे इस्तेमाल होता है। इसे आप लोग ध्यान से ध्यान देंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर को लैन नेटवर्क से जोड़ने के लिए किस पोर्ट का इस्तेमाल होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आर जी फोर्टी फाइव जो ईथरनेट पोर्ट होता है उसी के थ्रू जो है हम अपने ईथरनेट केबल को जो है कनेक्ट करते हैं लैन नेटवर्क के लिए। तो यहाँ पर ये ए ऑप्शन सही हो जाएगा, R J forty five ethernet जो है पोर्ट का इस्तेमाल किया जाता है। ने और यहाँ पर एक चीज़ और है कि लैन की अगर जो फुल फॉर्म की बात करें तो लोकल एरिया नेटवर्क हो जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, जॉयस्टिक को कंप्यूटर से किस पोर्ट में जोड़ा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आरजे जो 11 पोर्ट होता है उसी में जो है हम अपने जॉयस्टिक डिवाइस को कनेक्ट करते हैं। अगर जो जॉयस्टिक डिवाइस की हम बात करें, हम लोग जो गेम वगैरह प्ले करते हैं अपने कंप्यूटर लैपटॉप में, तो उसको खेलने के लिए जो है एक जॉयस्टिक डिवाइस आता है। आप लोगों ने कार वगैरह में देखा होगा कि जो गियर वाला, जो गियर लगाते हैं हम लोग एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर जो भी, उसी तरीके से जॉयस्टिक भी होता है जो कि गेम खेलने के काम में आता है। तो उसको कनेक्ट करने के लिए आर जे इलेवन पोर्ट का यूज किया जाता है। तो इसे आप लोग ध्यान से याद रखेंगे। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है यहाँ पे पी एस टू की फुल फॉर्म क्या होती है। तो यहाँ पर P S two full form की अगर जो हम बात करें तो इसका फुल फॉर्म हो जाएगा पर्सनल सिस्टम टू। इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। P S two full form की बात करें तो यहाँ पर हो जाएगा पर्सनल सिस्टम टू। और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है अगला, आर जे इलेवन की फुल फॉर्म क्या है। तो यहाँ पर रजिस्टर्ड जैक फुल फॉर्म हो जाएगा, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे, रजिस्टर्ड जैक, यानी कि आपका ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है आर जी फोर्टी फाइव की फुल फॉर्म क्या है। तो इसका भी फुल फॉर्म वही हो जाएगा, रजिस्टर्ड जैक। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर हमने इसे मेंशन कर दिया है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है आर एस टू थर्टी टू की फुल फॉर्म क्या है। तो इसका भी फुल फॉर्म हो जाएगा रिकमेंडेड स्टैंडर्ड टू थर्टी टू।
मैं आपको फिर से बता देता हूँ, रिकमेंडेड स्टैंडर्ड यहाँ पे 232 इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है आर जे फोर्टी फाइव की फुल फॉर्म क्या है। तो यहाँ पर सॉरी फुल फॉर्म नहीं होना चाहिए था, यहाँ पर जो आर जे फोर्टी फाइव लिखा हुआ है यह जो है एक प्रकार से पोर्ट होता है जो कि आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में देखा होगा आपने, जहाँ से आप ईथरनेट केबल को कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो है आर जे फोर्टी फाइव के किस आ, क्या बोला जाता है, तो यहाँ पर इस तरीके से होना चाहिए था, तो उसे ईथरनेट केबल बोला जाता है और उसी पोर्ट में जो है हम R J forty five cable को कनेक्ट करते हैं, यानी कि ईथरनेट पोर्ट में हम कनेक्ट करते हैं। तो इसे आप लोग ध्यान देंगे। नेक्स्ट जो यहाँ पे क्वेश्चन है वह है आई ट्रिपल ई और तेरह सौ बानवे पोर्ट का दूसरा नाम क्या है। तो यहाँ पर फायर वायर हो जाएगा इसका दूसरा नाम, आई ट्रिपल ई और यहाँ पर थर्टीन नाइन्टी टू पोर्ट का दूसरा नाम, तो इसे आप लोग ध्यान देंगे। यहाँ पर दोस्तों ये एक प्रकार से जो है ऑडियो जैक वगैरह टाइप में होता था। यदि हम अपने लैपटॉप या पीसी में अलग से ऑडियो को जो है रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप जो है इस तरीके से पोर्ट को आप अपने मदरबोर्ड से एक्सटेंड करके यूज कर सकते थे। तो यहाँ पर ये इसका जो दूसरा नाम हो जाएगा वो फायर वायर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है एलपीटी का फुल फॉर्म क्या है। तो यहाँ पर लाइन प्रिंटर जो है टर्मिनल इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लाइन प्रिंटर टर्मिनल एलपीटी का फुल फॉर्म हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है यूएसबी की फुल फॉर्म क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूएसबी की अगर जो फुल फॉर्म की बात करें हम तो यूनिवर्सल सीरियल बस इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। यहाँ पर ये यूनिवर्सल सीरियल जो है यूनिवर्सल सीरियल बस यूएसबी की फुल फॉर्म हो जाएगी। एचडीएमआई की अगर जो फुल फॉर्म की बात करें तो यहाँ पर जो वी ऑप्शन दिया हुआ है high definition multimedia interface HDMI का जो है फुल फॉर्म हो जाएगा, तो इसे आप लोग जरूर ध्यान देंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है लेज़र प्रिंटर किस प्रकार का प्रिंटर है। तो यहाँ पर जो लेज़र प्रिंटर होता है वो एक प्रकार से पेज प्रिंटर टाइप में आता है, तो यहाँ पर ये बी ऑप्शन सही हो जाएगा, पेज प्रिंटर टाइप का जो है प्रिंटर होता है लेज़र प्रिंटर। नेक्स्ट जो है वो क्वेश्चन है जॉयस्टिक का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है। हमने आपको बताया था कि गेम खेलने के लिए जो है जॉयस्टिक का इस्तेमाल होता है, तो यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा। एक प्रकार से कंप्यूटर में गेमिंग करने के लिए जो है हम जॉयस्टिक का इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है लेज़र प्रिंटर किससे संबंधित है। तो यहाँ पर जो लेज़र प्रिंटर होता है हमने आपको ऊपर ही बताया पेज प्रिंटर टाइप में जो है आता है हमारा लेज़र प्रिंटर, तो इसे आप लोग जो है ध्यान देंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है अगर मेमोरी स्लॉट्स में 30 पिन है तो वहाँ पर कौन सी चिप लगानी चाहिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर जो आपके स्लॉट जो है आपके मेमोरी स्लॉट में यदि 30 पिन आपको देखने को मिलता है तो वहाँ पर एस I am M जो है वहाँ पर S I am M type के चिप को जो है लगाया जाता है, तो इसे आप लोग ज़रूर ध्यान देंगे। यहाँ पर ये बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है हार्ड डिस्क को ट्रैक्स और रेस्ट्रैक्स में बांटा जाता है, तो ट्रैक्स को किसमें बांटा जाता है? तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा, सेक्टर्स में बांटा जाता है। आप लोगों ने देखा होगा कि जो हमारे हार्ड डिस्क होते हैं उनको ट्रैक एंड सेक्टर में डिवाइड किया जाता है, उनके डाटा को रीड राइट करने के लिए, उनके डाटा को जो है किस तरीके से वहाँ पर व्यवस्थित किया जाए तो उसको ट्रैक एंड सेक्टर में डिवाइड किया जाता है। तो यहाँ पर हार्ड डिस्क को यहाँ पर एक टर्म दे दिया था ट्रैक्स का, तो दूसरा टर्म जो हो जाएगा वो सेक्टर हो जाएगा। आप लोग ध्यान रखेंगे कि हार्ड डिस्क को जो है ट्रैक एंड सेक्टर में डिवाइड किया जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर्स में 25 पिन का फीमेल कनेक्टर कौन सा पोर्ट होता है? तो यहाँ पर जो 25 पिन का फीमेल कनेक्टर होता है वो ए पैरेलल जो है पोर्ट होता है। ये आप ध्यान रखेंगे कि 25 पिन का जो फीमेल कनेक्टर होता है वो एक प्रकार से पैरेलल पोर्ट में आता है, वो भी ए सीरीज में। तो इसे आप लोग ध्यान रखेंगे, पैरेलल पोर्ट में आता है। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है कंप्यूटर का वह कौन सा कंपोनेंट है जो आसानी से रिसाइकल किया जा सकता है? तो जो टोनर कैटराइज जो होते हैं उसे जो है हम फिर से रिफिल कर सकते हैं और फिर से जो है उसे हम रीयूजेबल बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा टोनर के जो कार्ट्राइज होते हैं उसको हम जो है फिर से रिसाइकल कर सकते हैं, फिर से उसे रीयूजेबल हम बना सकते हैं। आप लोगों ने कार्ट्रिज वगैरह जो है फिलिंग करवाया होगा तो उसमें एक बॉक्स मतलब एक डिब्बे में आता है कलर और बहुत ही आसानी के साथ उसे जो है हम फिल कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर के सभी फिजिकल कंपोनेंट्स ये जिन्हें हम टच कर सकते हैं वो क्या होते हैं? ये आप लोग जानते होंगे कि जिस भी कंपोनेंट को हम टच कर सकते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित कर सकते हैं, तो उसे हम हार्डवेयर डिवाइसेस कहते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा, हार्डवेयर। बाकी हम जिसे अनुभव कर सकते हैं वो आ, हमारा सॉफ्टवेयर डिवाइस होता है या फिर सॉफ्टवेयर बोलते हैं उसे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है एक कंप्यूटर में क्या-क्या शामिल होता है। तो यहाँ पर हम बात करें कंप्यूटर में क्या-क्या शामिल हो सकते हैं, तो यहाँ पर आ, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट भी शामिल हो सकता है, इनपुट डिवाइस भी आता है और आउटपुट डिवाइस भी आता है, यानी कि उनको मिला करके जो है हम एक कंप्यूटर को फुली रेडी करते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा ऑल ऑफ देम वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा और यहाँ पर ये हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है मॉनिटर को कंप्यूटर से जोड़ने के लिए किस पोर्ट का इस्तेमाल किया जाता है। मॉनिटर को कंप्यूटर से जोड़ने के लिए <clears throat> ध्यान देंगे दोस्तों, यहाँ पर जो वीजीए पोर्ट होता है उसी के थ्रू जो है हम अपने सॉरी वीजीए केबल के थ्रू ही हम अपने मॉनिटर को कंप्यूटर से जोड़ते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा जो सी वाला ऑप्शन है ये यहाँ पे सही हो जाएगा। वीजीए पोर्ट में ही जो है हम अपने मॉनिटर को कनेक्ट करते हैं, ये आप लोग ध्यान देंगे।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है इनमें से कौन सा हार्डवेयर डिवाइस नहीं है। तो यहाँ पर जो ये इंटरप्रेटर है ये एक प्रकार से सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पर यह किसी भी प्रकार का जो है हार्डवेयर डिवाइस नहीं है, ये एक प्रकार से सॉफ्टवेयर है, तो इसे आप लोग ध्यान देंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है हार्ड डिस्क कितने प्रकार की होती है। तो यहाँ पर जो है हार्ड डिस्क दो प्रकार की होती है, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है एच डी डी की फुल फॉर्म क्या है। तो यहाँ पर जो बी वाला ऑप्शन है hard disk drive H D D का फुल फॉर्म हो जाता है, तो इसे आप लोग ज़रूर याद रखेंगे। बाकी दोस्तों आप लोग जानते ही होंगे कि इस टाइम जो है एस एस डी का जो है काफ़ी प्रचलन है। अगर जो उसके फुल फॉर्म की बात करें तो उसका जो फुल फॉर्म होता है वो सॉलिड स्टेट ड्राइव होता है, आप लोग उसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो है इनमें से किस डिवाइस में डाटा परमानेंट स्टोर होता है। तो यहाँ पर जो हार्ड डिस्क होता है इसमें हमारा जो डेटा होता है उसे हम जब तक अपने जो है सेल्फ से हम डिलीट नहीं करेंगे तब तक उसे डिलीट नहीं किया जा सकता है, यानी कि जो उसमें डेटा रहता है वो परमानेंटली हम स्टोर रखते हैं या फिर रख सकते हैं। तो यहाँ पर ये डी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है इनमें से किस डिवाइस में सबसे ज़्यादा डेटा स्टोर किया जा सकता है। तो यहाँ पर जो हार्ड डिस्क होता है इसमें हम सबसे ज़्यादा डेटा को स्टोर कर सकते हैं। आप लोग जानते ही होंगे कि जो फ्लॉपी डिस्क होता था वो उसमें जो स्पेसेस होते थे वो काफ़ी कम होते थे। ऑप्टिक जो है ऑप्टिक डिस्क जो होता था यानी कि सीडी और डीवीडी जो होते थे वो हार्ड डिस्क के अपेक्षा जो है कम ही होते थे। जो कॉम्पैक्ट डिस्क होते थे वो भी हार्ड डिस्क के जो अपेक्षा कम ही स्पेस आपको वहाँ पे देखने को मिलता था। तो यहाँ पर जो हार्ड डिस्क होता है इसमें हम सबसे ज़्यादा डेटा को स्टोर कर सकते हैं। बाकी जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है इनमें से हार्ड डिस्क का समानार्थी शब्द कौन सा है। तो यहाँ पर hard disk drive, hard drive और फिक्स ड्राइव जो है ये सभी जो है यहाँ पर हार्ड डिस्क के एज अ समान वर्ड ही हैं। तो यहाँ पर ये डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑल ऑफ these. Next जो क्वेश्चन है वो है बी डी यू को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पर जो स्क्रीन और मॉनिटर होता है बी डी यू की अगर जो फुल फॉर्म की बात करें तो हमने आपको बताया था विजुअल डिस्प्ले यूनिट इसकी फुल फॉर्म होता है और ये जो है एक प्रकार से मॉनिटर का टाइप होता है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन मिसिंग है, तो यहाँ पर ये जो ऑप्शन सही हो जाएगा। जिस तरीके से आपका ऑप्शन रहेगा उस तरीके से आपको जो है वहाँ पर टिक लगाना होगा। फुल फॉर्म पूछेगा तो आप फुल फॉर्म लगा देंगे, विजुअल डिस्प्ले यूनिट। और वीडियो की बात करें तो एक प्रकार से मॉनिटर टाइप होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है इनमें से कौन सा जोड़ा केवल इनपुट डिवाइसेस का है। तो यहाँ पर जो डी वाला ऑप्शन है माउस, कीबोर्ड, स्कैनर, ये एक प्रकार से इनपुट डिवाइस के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पर डी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है, एक बार कोड रीडर किसका उदाहरण है? तो यहाँ पर जो बार कोड रीडर होता है वो किस प्रकार का उदाहरण है? तो बार कोड रीडर एक प्रकार से इनपुट डिवाइस होता है। आप लोगों ने यदि किसी मॉल वगैरह में सामान परचेज किए होंगे तो वहाँ पर जो है आप लोगों ने देखा होगा कि सामान पर स्टिकर्स लगे होते हैं, बार कोड लगे होते हैं, जहाँ से जो है वो स्कैन करके आप उसे प्रोडक्ट के सभी डिटेल्स को जो है कलेक्ट कर सकते हैं। आप अपने फ़ोन से भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है, आउटपुट डिवाइस की सहायता से आप क्या कर सकते हैं? तो आप जान सकते हैं कि जो आउटपुट डिवाइसेस होते हैं आप उसे प्रिंट भी कर सकते हैं और आपके जो मॉनिटर होता है आप उसमें देख भी सकते हैं और उसका आप जो है एनालिसिस भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस है? तो यहाँ पर जो हेडफोन्स होता है आप लोगों ने देखा होगा कि 3.5 पॉइंट एम एम का जैक हम अपने मोबाइल फ़ोन में, अपने लैपटॉप में और अपने पीसी वगैरह में कनेक्ट करते हैं और उसका जो वॉइस होता है हम अपने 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 आ, जो है माइक्रोफोन के ज़रिए हम सुन पाते हैं अपने ईयरफोन के ज़रिए। तो यहाँ पर ये हेडफोन वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है प्रोसेसर, रैम और हार्ड डिस्क, इन सभी को फिक्स करने के लिए स्लॉट्स कहाँ पर होते हैं? तो हमने आपको अभी एग्जांपल दिखाया था कि ये जो मदरबोर्ड आप देख रहे हैं इनमें हम अपने रैम, रोम और जो भी डिवाइसेस को हम एक्सटेंड करना चाहते हैं इसमें हम लगा करके एक्सटेंड कर सकते हैं। तो यही यहाँ पर पूछा गया है आपसे कि कौन जो आपके स्लॉट्स होते हैं वो कहाँ पर होते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा मदरबोर्ड हो जाएगा। यदि आपके जो है क्वेश्चन में पीसीबी रहता है यानी कि प्रिंटेड सर्किट बोर्ड रहता है तो आप जो है उस ऑप्शन को भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर किस प्रकार का प्रिंटर है? तो जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है वो इम्पैक्ट टाइप का प्रिंटर होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है वो इम्पैक्ट टाइप का प्रिंटर होता है। इसे आप लोग ध्यान से देख लेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर के सभी हिस्सों को सही वोल्टेज पर बिजली सप्लाई करने का काम कौन करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो एस एम पी एस होता है यानी कि स्विच मोड पावर सप्लाई, इसका फुल फॉर्म हो जाता है। यही होता है जो कंप्यूटर के सभी हिस्सों को एक बराबर जो है पावर सप्लाई पहुंचाता है। ये आप लोग ध्यान से देख लेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है किसी भी डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी बनाने के लिए किस डिवाइस का इस्तेमाल किया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो प्रिंटर होता है आप लोगों ने देखा होगा कि यदि हम अपने किसी भी डॉक्यूमेंट को अपने लैपटॉप या फिर मोबाइल के स्क्रीन पर देखते हैं तो उसे सॉफ्ट कॉपी बोला जाता है, लेकिन यदि हम उसे प्रिंट कर लेते हैं और हमारे पास उसका कॉपी आ जाता है, पेज आ जाता है, तो उसे हम हार्ड कॉपी कहते हैं। तो जो ये काम करता है वो प्रिंटर काम करता है, जिससे हम प्रिंट वगैरह निकालते हैं।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर के साथ कीबोर्ड और माउस को कनेक्ट करने के लिए हम किस पोर्ट का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर जो हमारे पी एस टू पोर्ट होते हैं और यानी कि यहाँ पर पैरेलल सीरियल हो जाएगा पी एस टू का मतलब, और जो यू एस बी होता है यानी कि यूनिवर्सल सीरियल बस, इन्हीं दोनों पोर्ट के माध्यम से हम अपने कीबोर्ड, माउस या फिर जो अदर डिवाइसेस हैं उसको बहुत ही आसानी के साथ कनेक्ट कर पाते हैं। बाकी दोस्तों आज के समय में यू एस बी काफ़ी फेमस है, जिसमें हम अपने किसी भी हार्डवेयर डिवाइस को कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमारे ये ए एंड बी दोनों ऑप्शन सही हो जाएंगे। आपको पी एस टू पोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। आपके सी पी यू जो होता है उसमें आपको बैक साइड में पी एस टू पोर्ट देखने को मिल जाएगा, जिसमें हम पहले अपने कीबोर्ड एंड माउस को कनेक्ट करते थे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में बदलने का काम कौन करता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो स्कैनर होता है, आप लोगों ने देखा होगा कि यदि आप कोई फॉर्म वगैरह फिलअप करते हैं तो वहाँ पर आप अपने मोबाइल से डायरेक्ट उस डॉक्यूमेंट का फ़ोटो खींचते हैं और वो जो है आपके मोबाइल फ़ोन में आ जाता है। इससे क्या होता है कि आपका जो डॉक्यूमेंट था वो हार्ड कॉपी था और आपने स्कैन करके अपने मोबाइल में रख लिया तो वो जो है एक प्रकार से सॉफ्ट कॉपी हो जाता है। तो यहाँ पर इसी प्रकार से स्कैनर होता है, आपके डॉक्यूमेंट को स्कैन करता है और लैपटॉप अपनी लैपटॉप या पीसी में वो ऑटोमेटिकली स्कैन करके जो है स्कैन होके आ जाता है। तो यहाँ पर ये हमारा सी ऑप्शन सही हो जाएगा, स्कैनर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर के किस हिस्से को कभी भी लुब्रिकेट नहीं करना चाहिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो प्रिंट हेड पिंस होते हैं उनको जो है कभी भी लुब्रिकेट नहीं करना चाहिए, यानी कि आपको उसे कभी भी आ, किसी भी लिक्विड वगैरह से उसे जो है साफ़ नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर यह ऑप्शन सही हो जाएगा, प्रिंट हेड पिन, उसे कभी भी आपको जो है लुब्रिकेट नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर यह बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर की रीढ़ की हड्डी किसे कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर जो मदरबोर्ड होता है उसे ही कंप्यूटर का रीढ़ का हड्डी कहा जाता है। आप लोग इसे ध्यान देंगे। यहाँ पर जो हमने आपको ये इमेज दिखाया था इसे ही जो है कंप्यूटर का रीढ़ की हड्डी बोला जाता है। यदि कंप्यूटर के ब्रेन की बात करें तो जो हमारा सीपीयू होता है उसी को जो है हम कंप्यूटर के ब्रेन कहते हैं, यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है इनमें से कौन सा एक अस्थायी आउटपुट है। तो यहाँ पर जो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, हमारा सॉफ्ट कॉपी जो कॉपी होता है वो एक प्रकार से अस्थायी होता है, और जो हमारे डॉक्यूमेंट होते हैं यानी कि जो हार्ड कॉपी होते हैं उसको हम परमानेंटली सेव रखते हैं। तो यहाँ पर अस्थायी की बात करी गई है, तो यहाँ पर ये बी ऑप्शन सही हो जाएगा, सॉफ्ट कॉपी। इसको आप लोग जो है ध्यान से देख लेंगे। I hope कि दोस्तों यहाँ पर जो है हमने कंप्यूटर हार्डवेयर से संबंधित जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते थे आपके DRDO एग्जाम में जो है आ सकते थे, हमने उन्हीं क्वेश्चंस को कवर किया है। तो आप लोग जो है इस सेशन को देख लिए होंगे। बाकी किसी किसी क्वेश्चन में कोई कंफ्यूजन है तो आप लोग कमेंट भी हमें कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आप लोग जो है इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर देंगे, यदि पसंद आया है तो लाइक भी कर देंगे, और यदि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेंगे। बाकी दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए सेशन के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।